गाइस, कैसे हैं आप? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके इस डिवाइस में किस तरीके से आप अपने डिवाइस में Smart Call Setting इनेबल कर पाएंगे, जैसे कि ऑटो आंसर कैसे करनी है या फिर ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग कैसे करनी है। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। So guys, without any waste time let's go start video. First of all यहाँ पर आपको डायलर ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पर मिल जाता है आपको कॉलिंग अकाउंट्स, यहाँ पर क्लिक कर देना है। और यहाँ से आपको करना क्या है, सबसे ऊपर मिल जाता है आपको आंसर एंड कॉल्स, यहाँ पर क्लिक कर देना है। और यहाँ से अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है auto answer calls when connected to external audio device, मतलब कि अगर आपके फ़ोन में ब्लूटूथ या फिर ईयरफोन कनेक्ट है तो ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाएगी, ऑटो आंसर हो जाएगी। यहाँ पर ऑटो डिले आंसर मतलब कि पाँच सेकंड में हो जाती है। अगर आप इस टाइम को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर टाइम पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर पाँच सेकंड या फिर दस सेकंड कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर तीन सेकंड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम दस सेकंड कर देते हैं तो हमारी दस सेकंड में ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करते हैं तो आपकी कॉल यहाँ से पावर बटन से कट हो जाती है। नेक्स्ट अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करते हैं तो जब भी कोई भी कॉल कट करता है या फिर रिसीव करता है तब आपका फ़ोन यहाँ पर वाइब्रेट होता है, एक बार आपका फ़ोन में वाइब्रेशन हो जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पे इसे इनेबल कर सकते हैं। तो ये काफ़ी काम का है। अगर आप बाइक चला रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं तो आपको यहाँ पे इसे इनेबल करके रखेंगे तो क्या होता है, आपको जेब से निकालने की ज़रूरत नहीं रहती है फ़ोन को, ऑटोमेटिकली कॉल रिसीव हो जाती है। ओके, नेक्स्ट यहाँ से बैक आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है मोर सेटिंग्स, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसे ऑन कर देना है। इसे ऑन करने से क्या होता है, जब भी आपके पास कोई भी कॉल आती है तो आपकी फ्लैश लाइट ब्लिंक करना स्टार्ट कर देती है, मतलब कि इस तरीके से आपकी flash light on off on off होती रहती है। ओके, इससे क्या होता है, अगर आपका फ़ोन यहाँ पर ढका हुआ रखा है, स्क्रीन कवर है, तब आपको यहाँ पर पता नहीं चलता है कि आपका फ़ोन कहाँ रखा हुआ है। तो ये फ्लैश लाइट ब्लिंक होगी तो आपको पता भी चल जाता है कि यहाँ पर हमारा फ़ोन रखा हुआ है। ओके, इस तरीके से आप इसे भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ से आपको बैक आना है। उसके बाद यहाँ से आपको और बैक चले जाना है। यहाँ पर आपको मिल जाता है डिस्प्ले सेटिंग्स, यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका ये आता है sort by first name first name, तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है, यहाँ पर सर नेम पर क्लिक कर देना है। इससे क्या होता है कि यहाँ पर जब भी आप कोई भी नंबर सेव करते हैं तो पहले फर्स्ट नेम और लास्ट में सर नेम आता है। ओके, इस तरीके से आप इसे कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको मिल जाता है क्विक रिस्पॉन्स, इस पर क्लिक करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके के क्वेश्चन आ जाते हैं, जैसे कि अगर आप कोई को, किसी भी कॉल को रिसीव नहीं करना चाहते हैं और उसे क्विकली मैसेज छोड़ना चाहते हैं एक, तो आप यहाँ पर मैसेज छोड़ते हैं तो ये आते हैं, बट यहाँ से आप चाहते हैं कोई अपना मैसेज लिखना तो यहाँ पर आप इस वाले मैसेज पे क्लिक करेंगे और इस तरीके से इसे कट कर देंगे। ओके, कट करने के बाद यहाँ पर जैसे कि मैं अभी कॉलेज में हूँ तो यहाँ पर I am in college, okay, इस तरीके से आपको लिख लेना है, ओके कर देना है। तो अब आपके सामने ये वाला भी मैसेज आ जाता है। तो इससे क्या होता है, जब भी आप कॉलेज में हो या फिर मीटिंग में हो तो यहाँ पर अगर मीटिंग वाला लिखना चाहें तो मीटिंग लिख सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही कॉल आएगी तो उस पर आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो ये आपका मैसेज सेंड हो जाता है, ऑटोमेटिकली चला जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ से बैक आना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है नीचे कॉल कॉलर आईडी अनाउंसमेंट, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको करना क्या है, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ से यहाँ से क्या होता है, जब भी आपके पास कोई भी कॉल आती है और वो नंबर आपके फ़ोन में सेव है तो यहाँ पर आपको बता देता है किसकी कॉल आ रही है। यहाँ पर ऑलवेज पर कर देंगे तो हमेशा, जैसे कि अगर आपका फ़ोन इस तरीके से रखा हुआ है और कोई भी कॉल आ रही है तो ये आपको फ़ोन बताएगा किसकी कॉल आ रही है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो क्या होता है कि जब भी आपके फ़ोन में ईयरफोन या फिर ब्लूटूथ कनेक्ट है तब आपका फ़ोन बताता है कि यहाँ पर किसकी कॉल आ रही है। मतलब कि अगर आप बाइक चला रहे हैं तो यहाँ पर आपका फ़ोन जेब में है तो ऑटोमेटिकली आपको ये बता देगा किसकी कॉल आ रही है, आपको पता चल जाएगा, आपको रिसीव करनी है या नहीं करनी है वो आपकी मर्जी। ओके, तो यहाँ से इस तरीके से आप इस पर भी कर सकते हैं। यहाँ से बैक आ जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है फ्लिप टू साइलेंस, यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ से अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो क्या होता है, जब भी आपके पास कोई भी कॉल आती है तो यहाँ पर आप इस सब इसे डाउन कर देंगे, मतलब कि फ़ोन को उल्टा कर देंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी कॉल की जो रिंगटोन होती है वो बंद हो जाती है। यहाँ पर रिंगटोन आपके फ़ोन में बंद हो जाती है बजना। ओके, इस तरीके से यहाँ से आप इसे कर सकते हैं। यहाँ से बैक आ जाती हैं। ओके, उसके बाद यहाँ से आपको और बैक आ जाना है। यहाँ पर आपको डायलर मिल जाता है जिस पे आप यहाँ पर इस तरीके से कोई भी नंबर अपना डायल करके यहाँ पर सेव भी कर सकते हैं। ओके, यहाँ से किसी भी नंबर को डायल करके आप उसे मैसेज भेजना चाहते हैं तो डायरेक्टली यहाँ पर सेंड ए मैसेज यहाँ पर क्लिक कर देंगे और उसे डायरेक्टली आप यहाँ से मैसेज सेंड कर सकते हैं बिना नंबर को सेव किए। ओके, और यहाँ पर एक चीज़ और बताएं, अगर आप यहाँ पर किसी भी मैसेज में कोई फ़ोटो भेजना चाहते हैं भेजना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके सेंड ए मैसेज पे जाएंगे, यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर गैलरी पे जाएंगे। ओके, और गैलरी पे जो भी आपको फ़ोटो भेजना है इस तरीके से क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो भी सिलेक्ट करना है इस तरीके से, और आप इसे भेज सकते हैं। ओके, यहाँ पर ये आ चुके हैं, बैक आना है, ये आ चुका है फ़ोटो, और यहाँ पर इस तरीके से भेज देंगे। तो यहाँ पर ये मैसेज में फ़ोटो भी आप भेज सकते हैं अपने डिवाइस से। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको बैक आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, सबसे नीचे एडिशनल सेटिंग्स पर। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है गेस्टर्स एंड मोशंस, यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको मिल जाता है ये वाला option left to ear to answer call. अगर आप इसे ऑन करते हैं तो क्या होता है, जैसे आपके पास कोई भी कॉल आती है तो आप कान के पास जैसे ही फ़ोन को ले जाते हैं तो ऑटोमेटिकली कॉल रिसीव हो जाती है इस वाले ऑप्शन से। मतलब कि आपको ना भी ना ही इस तरीके से उठाने की ज़रूरत है, ना ही कोई बटन दबाने की ज़रूरत है, सिर्फ आपको कान के पास फ़ोन को ले जाना है, ऑटोमेटिकली कॉल रिसीव हो जाती है अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो।
नेक्स्ट अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करते हैं तो क्या होता है, जब भी आपकी कॉल चल रही है, आपके, आपका फ़ोन कान के पास है तो क्या होता है, ये हैंड फ्री से फ़ोन हट जाता है। और जैसे कान के पास से फ़ोन को हटाया, मुंह के सामने फ़ोन किया तो ऑटोमेटिकली हैंड फ्री हो जाता है आपका फ़ोन। इस तरीके से आप यहाँ पर इसे कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको इसे ऑन करना है। इसे क्या ऑन करने से क्या होता है, flip to mute incoming call. जब भी आपके पास कोई भी कॉल आती है तो यहाँ पर आपकी इनकमिंग कॉल की जो होती है वो रिंगटोन म्यूट हो जाती है। मतलब कि कोई भी रिंगटोन बज रही है, आपने फ़ोन को तुरंत उल्टा कर दिया तो तुरंत आपकी कॉल म्यूट हो जाती है, रिंगटोन बंद हो जाती है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको इसे बैक कर देना है। अगर आपको अपने डिवाइस में कॉल रिकॉर्डिंग करनी है, जिसका आपको बहुत बेसब्री से इंतजार था, तो कॉल रिकॉर्डिंग अगर आप अपने डिवाइस में करना चाहते हैं तो कैसे कर पाएंगे? तो आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको इस प्ले स्टोर पे जाना है। यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन मिल जाता है ओ डायलर। ओ डायलर एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। अगर आप यहाँ पर इससे नहीं कर पाते हैं तो एंड स्क्रीन में हमारी एक वीडियो मिलेगी जिसमें आपको प्रॉपर तरीके से बताया गया है किस तरीके से आप इसे कर पाएंगे ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग अपने ओ डायलर से। तो आपको ओ डायलर डाउनलोड करना है, उसे डिफ़ॉल्ट करना है, उससे आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ओके, तो मैंने एक वीडियो बनाई जिसमें आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगी या फिर यहाँ पर आई बटन पे मिल जाएगी। उस वीडियो को देख कर आप अपने डिवाइस में कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ओके, और यहाँ पर मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर डायलर पे आते हैं, यहाँ पर कोई भी नंबर आपने सेव किया, उस नंबर पर अगर आपको फ़ोटो लगाना है तो यहाँ पर जैसे एक नंबर हम सेव कर लेते हैं। Okay, create a new contact, यहाँ से इस तरीके से हम A S H M save कर देते हैं। अब आपको इस नंबर पर कोई फ़ोटो लगाना है तो कैसे लगा पाएंगे, तो यहाँ पर हम आते हैं इस पर, यहाँ पे ये नंबर पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है करेंगे और यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके चूज़ फोटो या फिर टेक फोटो, तो यहाँ पर चूज़ फोटो पर क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी पे जाएंगे। इस तरीके से यहाँ से कोई भी फोटो लगाना है यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पे ये फोटो हमारा आ चुका है। इस तरीके से आप सेट करेंगे और इसे डन कर देंगे तो यहाँ पे ये फोटो आ जाता है, जिसे सेव कर देंगे तो यहाँ पे ये फोटो हमारा आ जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप फोटो भी लगा सकते हैं अपने किसी भी कॉन्टैक्ट नंबर पर। ओके, और यहाँ से अगर आप इसे फेवरेट कर देंगे तो क्या होता है, यहाँ पर डायलर पे आते हैं तो इस तरीके से यहाँ पर आपका ये फेवरेट में पहुँच जाता है, ऊपर पहुँच जाता है। Okay, so guys I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।